यहां पर हमारे पास मीनिग दिया हुआ है जहां यह बताया गया है कि imputed rent means the rent you pay to yourself is called imputed rent it means जो rent आप अपने आपको ही पे करते हैं उसको हम imputed rent कहते हैं अब ये imputed rent का मतलब क्या होता है for example अगर आप एक घर घर लेते हैं और उस घर में आप खुद ही रहते हैं it means ये owned house आपका खुद का घर है तो आप rent नहीं पे करतें लेकिन वो ही घर अगर आप rent पे दे देते हैं तो आपको मिलता है rent अब हमारे लिए imputed rent वो होता है जिस घर में आप खुद रह रहे हैं और आपको rent नहीं पे करना पड़ रहे हैं बाइचांस अगर आप उस घर में किसी और को रहने के लिए देते तो आपको वहाँ से rent मिलता इट मींज आप खुद को ही rent पे कर रहे हैं अब ये rent हम पे करते हैं किसको हम rent पे करते हैं tax authority को यहाँ पर example में हमने आपको बताया कि आपके पास एक ही घर है दो conditions आपके सामने हैं एक है your own house और या फिर वो house आपने rent पे दे दिया है अगर आपका खुद का घर है तो उस घर के बाइचांस अगर 10,000 rent बनता होगा तो वो rent आप नहीं पे करतें वो किसी को देने की जरुवत ही नहीं क्योंकि वो घर आपका है लेकिन वो ही अगर हमने वो घर किसी और को दिया होता तो उस घर से हमको मिलती थी 10,000 की income और उस income पर हम tax pay करते थे tax authority को तो यहां से हमने tax pay करना है tax authority को लेकिन अगर हम उसी घर में रह रहे हैं तो हमें वो 10,000 किसी को pay करने की जरुवत नहीं है और हमें tax भी pay करने की जरुवत नहीं है तो जिस income पर हम tax pay नहीं कर रहे हैं उसको हम बोल रहे हैं imputed income और imputed rent the rent you pay to yourself is called imputed income आपकी income है वो या फिर उसको हम second language में बोल सकते हैं imputed rent लेकिन कई country में यह objection लिया गया है और कई country में अपोस भी किया गया है कि imputed rent means जो आप अपने घर पे भी अगर रहते तो आपको कोई नो कोई rent pay करना पड़ता तो वो इस equal amount का rent आपको pay करना पड़ेगा यह है एक concept imputed rent का hope you friends आपको हमारा वीडियो पसंद आयेगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और हमेशा देखते रहे हमारा चैनल Thank you friends झाईनल